जय हिंद दोस्तों, चाहे आठ साल का व्यक्ति हो चाहे साठ साल के बुजुर्ग हो, UPI एक ऐसी चीज़ है जो हर फ़ोन में डाउनलोड हो चुकी है। ऑनलाइन जो इसका यूज है वो बढ़ चुका है। जैसे ही नोटबंदी आई थी, लॉकडाउन आया था, उसके बाद में और ज़्यादा लोगों का रुझान बढ़ा है। आपने कोई दस रुपये की पेमेंट करनी है, वो भी दोस्तों आप सोचते हैं कि हम फ़ोन पे, गूगल पे या भीम पे, पेटीएम जैसे भी हैं वो कर दें। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है एक लिमिट भी हो कि या क्यों हम ये ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, क्या हमें कैसे कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो देखने को मिल सकते हैं, income tax department किस नज़रिए से इन ट्रांजैक्शंस को देखता है, इन सभी को भी आपको दोस्तों ध्यान में रखना है। क्या आपने अपना UPI के अंदर करंट अकाउंट को ऐड करा रखा है, क्या आपने सेविंग अकाउंट को ऐड करा रखा है, और क्या आपको income tax से नोटिस आ सकता है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं दोस्तों जो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, उनके समस्याओं का समाधान करने वाले हैं, उन क्वेश्चंस को हम रिप्लाई करने वाले हैं। तो दोस्तों UPI से रिलेटेड इस वीडियो के अंदर हम इन सभी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं, तो देर ना करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
UPI transaction and income tax and GST. जी हाँ दोस्तों, income tax का जो प्रोविज़न है और GST का प्रोविज़न है वो UPI की Transactions के ऊपर क्या व्यू देते हैं, क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, क्या रूल और रेगुलेशन है, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे नॉर्मल लिमिट क्या है UPI की। UPI के अंदर अलग है और income tax के अंदर अलग है, GST के अंदर अलग है। क्या क्या Transactions यहाँ पे कवर होती हैं, income tax कौन सी अमाउंट पर लगेगा, अगर आपने कैशबैक वगैरह जीता है तो क्या टैक्सेशन होगा, फ्रेंड रिलेटिव से UPI का पैसा आया है तो क्या रिलेटिव ट्रांजैक्शन होगा। इसके बाद में अगर आप ऑनलाइन Transactions वगैरह बिल रिचार्ज पेमेंट करते हैं, बिजनेस करते हैं तो क्या ट्रांजैक्शन होगा, और एक दुकानदार, एक शॉपकीपर है वो UPI की पेमेंट ले रहा है तो उसका क्या ट्रांजैक्शन होगा। और इसके लास्ट में ही हम आपको कुछ एडवाइस भी देने की कोशिश करेंगे ताकि इन फ्यूचर में आप इन Transactions को करने से पहले सोच विचार करें। तो UPI का मतलब दोस्तों जैसे आपको पता होगा यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है, जो कि लगभग 2016 के अप्रैल में ये इंट्रोड्यूस किया गया था। ये, ये इसमें फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, अमेजोन, भारत पे, भीम पे, आजकल तो हर एक कंपनी, हर एक बैंक आपको UPI की सर्विस है वो प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो UPI की ज़रूरत हमें क्यों पड़ी थी दोस्तों, जैसे आपको पता होगा डीमोनेटाइजेशन हो गया था, उसके बाद में ये दो साल का जो लॉकडाउन और ये चीज़ें आई थी और लोगों को पैसा निकालने में बैंक से और से दिक्कत आई थी, तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को बढ़ावा मिला था। ये हमारी कन्वीनियंस के लिए, हमारी सुविधा के लिए था। अब ये हमारी हैबिट बन गया है। कई बार क्या करते हैं हम छोटे मोटे कैशबैक के लिए या किसी की हेल्प करने के लिए या कोई इंसेंटिव्स के लिए, कई बार हम बिजनेस के लिए ये UPI की Transactions करते हैं। लेकिन जैसे कहावत है excessive of everything is bad, जो अति होती है हर चीज़ की बुरी होती है। तो आपको लिमिट में जो अगर आप चीज़ करें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप ज़्यादा लिमिट से क्रॉस कर जाएंगे तो आपको निश्चित ही income tax department से, GST से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि दोस्तों आप UPI का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, डिजिटल आप बन रहे हैं, आप कई टेक्निक्स का यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसा क्यों नहीं होगा कि income tax department टेक्नोलॉजी का यूज नहीं करेगा। Income tax department, GST department दोस्तों हमसे चार कदम आगे चलता है, जो हम जहां पर अभी तक सोच भी नहीं पाते हैं वो सोच चुका है income tax department. तो हमें हमें ये ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारी ये सारी ट्रांजैक्शंस हैं मॉनिटर हो रही है, रिकॉर्ड हो रही हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों अपना था कि नॉर्मल जो लिमिट है वो UPI की क्या रहने वाली है। जैसे मैंने बताया था UPI जो है वो अगर आप किसी को नेफ्ट, आरटीजीएस, आईएमपीएस या किसी तरह की नेट बैंकिंग, ई वॉलेट से ऑनलाइन किसी को पैसा भेजते हैं और वही UPI है। UPI कोई अलग से कुछ ऐसा नहीं है कि ये कोई नई ट्रांजैक्शंस का टाइप है, या तो कैश होगा या अदर देन कैश होगा। अदर देन कैश के अंदर आपका UPI आ जाता है और लगभग लगभग बैंक्स है जो आपको एक लाख रुपए पर डे की लिमिट है वो देते हैं। ये एक लाख रुपए की लिमिट दोस्तों UPI की लिमिट है, income tax का, GST का इससे कोई लेना देना नहीं है। और मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, income tax एक्ट के अंदर income tax department ने ऐसी कोई भी ट्रांजैक्शंस की लिमिट नहीं बताई है। जैसे कैश डिपॉजिट की दस लाख रुपए लिमिट है या एफडी की दस लाख की लिमिट है, ऐसी कोई भी लिमिट income tax के अंदर नहीं है कि अगर आप इतना ट्रांजैक्शंस करेंगे तो आपकी income tax department में रिपोर्टिंग चली जाएगी। ना ही GST डिपार्टमेंट ने ऐसा कुछ बोला है कि आप इतनी ही UPI ले सकते हैं एक साल के अंदर, करंट या सेविंग अकाउंट जो भी हो। तो ये चीज़ आपको क्लियर करनी है कि ऐसी कोई भी लिमिट नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी लिमिट नहीं है तो हम कितना भी लेन देन इसमें करते रहेंगे। व्हाट ट्रांजैक्शंस कवर्ड, तो कौन कौन सी ट्रांजैक्शंस है UPI में कवर होती है, हम पैसा भेजते भी हैं, प्राप्त भी करते हैं, मतलब दोनों ही चीज़ें हम करते हैं। क्रेडिट ट्रांजैक्शंस का मतलब होता है दोस्तों अमाउंट रिसीव्ड, मतलब ऐसा पैसा जो हमा-, हमें UPI से हमारे अकाउंट में मिला है, जिस, जिसे कि सेल मान सकते हैं, सर्विस मान सकते हैं, लोन मान सकते हैं, गिफ्ट मान सकते हैं, या हमने पहले किसी को लोन दिया हुआ था वो हमारा लोन है वो वापस आ चुका है। तो इस तरह से इन ट्रांजैक्शंस को हम ट्रीट करेंगे। हम क्या ट्रीट करेंगे, income tax department है वो ट्रीट करेगा, लेकिन जस्टिफिकेशन जो है उसको जस्टिफाई करना हमारे ऊपर ही रहेगा। इसके बाद में डेबिट ट्रांजैक्शंस का मतलब ऐसा पैसा जो UPI से गया है, हमने अमाउंट पेड की है, हमने कोई खर्चा किया है, कोई माल खरीदा है, किसी को लोन दिया है, या किसी से पहले लोन लिया था तो उसको रीपेमेंट की है। मतलब ये जो ट्रांजैक्शंस है UPI के अंदर आपकी मोटा मोटी मोटेटिस मोटेंडिस लागू होती है, एप्लीकेबल होती है। इसके बाद में income tax जो लगेगा वो कौन सी आपकी ट्रांजैक्शंस पे लगेगा, डेबिट साइड पे लगेगा, क्रेडिट साइड पे लगेगा, या दोनों साइड पे लगेगा। तो मैं क्लियर करना चाहता हूँ, डेबिट साइड जो है वो आपका पेमेंट है, न कि आपका कोई इनकम है या रिसिप्ट है। तो entire amount is your income, मतलब जो क्रेडिट साइड वाली अमाउंट है वो सारी की सारी आपकी इनकम मान ली जाएगी, सर्विस मान ली जाएगी, प्रोवाइडेड that जब तक कि आप उसको सेटिस्फाई नहीं करते हो, उस चीज़ को जस्टिफाई नहीं कर पाते हो कि सर ये मेरी इनकम नहीं है। तो अगर मान लो अगर आप कहते हो कि ये सारी की सारी अमाउंट है वो मेरी इनकम नहीं है, अगर आपकी सर्विस है, अगर मान लो मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट एज ए अगर मैं आपको सर्विस देता हूँ अगर, तो उसके अंदर जो मेरा पैसा आता है वो जो पैसा आएगा दोस्तों वो सारी की सारी मेरी इनकम नहीं है, मैं सर्विस दे रहा हूँ वो, तो सर्विस के अंदर मुझे क्या खर्चे भी करने पड़ते हैं, मेरा रेंट पड़ जाता है, मेरा ऑफिस का स्टाफ है, इलेक्ट्रिसिटी है, रिपेयर है, मेंटेनेंस है, तो उन सभी को घटाने के बाद जो भी आपकी इनकम आएगी लास्ट में जो आएगा उसे नेट प्रॉफिट बोलते हैं, उसके ऊपर आपको टैक्स देना है, न कि आपने जो UPI सारी की सारी रिसीव की है उसके ऊपर टैक्स देना है। क्लियर?
इसके बाद में अगर आप सेल करते हैं, सर्विस नहीं करते हैं, मतलब आप कोई माल खरीद के माल बेचते हैं, तब आपको क्या करना पड़ेगा, जितने रुपए की आपको खाते में UPI आया वो आपने माल बेचा है, तो माल बेचने के लिए आपको माल खरीदना भी पड़ा होगा, तो परचेज का अमाउंट घटा देंगे। उसके बाद में आपका ग्रोस प्रॉफिट आता है, जीपी जिसे कि बोलते हैं, और उसके बाद में आपके और भी दुकान के खर्चे होते हैं जिसे कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बोलते हैं। उसके बाद में जीपी में से वो खर्चे घटा देंगे, उसके बाद में जो नेट प्रॉफिट आएगा उस नेट प्रॉफिट के ऊपर ही आपको टैक्स देना है। यहाँ पे सर्विसेज में आपको नेट प्रॉफिट पे टैक्स देना है और जो सेल है वो भी नेट प्रॉफिट के ऊपर टैक्स देना है। और जो ये सेल या सर्विस का जो भी अपने प्लस माइनस करके घटा रहे हैं, ओवरऑल देखेंगे एनुअली पूरे साल के अंदर आपने कितनी सर्विस दी, पूरे साल के अंदर कितना खर्चा हुआ, और उसके बाद में जो लास्ट में आपको नेट प्रॉफिट बचा उसके ऊपर टैक्स देना है। वैसे ही आपको income tax के अंदर जो सेल परचेज करेंगे उसके ऊपर भी एनुअली आपने पूरे साल में जो सेल की है उसको, अभी तक हमने GST की बात नहीं की है दोस्तों, ये ध्यान रखना, सिर्फ और सिर्फ हम income tax की बात कर रहे हैं। जितनी रिसिप्ट लेंगे उसमें से जो आपने खर्चा किया घटाएंगे, जो नेट प्रॉफिट आएगा वो कितना है उसके हिसाब से आपको आपने देखना है कि आपने रिटर्न भरने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है या नहीं है। ढाई लाख से ऊपर है तो रिटर्न भरनी पड़ेगी, पाँच लाख से ऊपर चला जाता है तो आपको रिटर्न के साथ साथ में टैक्स भी भरना पड़ेगा। तो इसके बाद में शुरू शुरू में तो UPI ने बहुत ज़्यादा कैशबैक वगैरह दिया था, दो दो सौ रुपये, पाँच पाँच सौ रुपये कैशबैक आ जाता था अगर आप छोटी सी ट्रांजैक्शन करते हैं तो भी। अब तो बहुत कम हो गया है। अगर अभी भी आप ट्रांजैक्शंस के थ्रू UPI के थ्रू ऐसा कोई कैशबैक है वो आप प्राप्त करते हैं, इसके अंदर आपका क्रेडिट कार्ड से बिल भरने के रिवॉर्ड्स वगैरह सारे ही इंक्लूड हो जाते हैं। अगर आप ऐसा ट्रांजैक्शंस करते हैं पूरे साल के अंदर तो ये आपका क्या है, गिफ्ट माना जाता है दोस्तों। नॉर्मली जैसे मान लो कोई व्यक्ति आपको गिफ्ट दे रहा है, फ्री में कोई पैसा आपको दे रहा है, कोई चीज़ दे रहा है, तो वो आपको गिफ्ट दे रहा है। तो अगर पूरे साल के अंदर एनुअली अगर पचास हज़ार से ज़्यादा अमाउंट आपका क्रॉस कर जाता है तो सारी की सारी अमाउंट है आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्स के हेड के अंदर टैक्सेबल हो जाएगी और आपका जो स्लैब रेट है उसके हिसाब से आपको टैक्स लग जाएगा। मान लीजिए इक्यावन हज़ार रुपये आपने कैशबैक पूरे साल में जीता है या प्राप्त किया है तो वो सारी की सारी आपकी इनकम में जुड़ जाएगी। अगर आपकी इनकम ढाई लाख रुपए तक है तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। अगर आपकी इनकम दस लाख से ऊपर है तो इसके ऊपर आपको तीस परसेंट टैक्स देना पड़ जाएगा। मतलब आपके स्लैब के हिसाब से ही ये अमाउंट है वो टैक्सेबल हो जाएगी। इसके बाद में UPI from friends and relative, हम यार दोस्तों के साथ भी, फैमिली के साथ भी बहुत सारे ट्रांजैक्शन ऐसे करते हैं जिनका कोई मतलब नहीं होता है, लेकिन फिर भी हम बिना बात से वो ट्रांजैक्शंस हैं कर लेते हैं। तो दोस्तों ऐसा कोई amount received from family member, family income tax के अंदर एक फैमिली की डेफिनेशन होती है जिसमें कि पंद्रह नाम बताए गए हैं। पंद्रह मतलब पंद्रह इंटू दो हो जाएगा, जैसे ताऊ है तो ताई भी हो जाएगा। तीस ऐसे नाम हैं या ऐसे रिलेशन हैं जिनसे आपको कोई भी पैसा प्राप्त होता है तो आप उसको अपनी मर्जी के अनुसार या तो लोन भी मान सकते हैं या गिफ्ट मान सकते हैं। अगर उसको आप गिफ्ट ट्रीट करते हैं, रिलेटिव से कोई पैसा आया है, तो income tax एक्ट की जो सेक्शन फिफ्टी सिक्स टू एक्स बोलता है ये टैक्स फ्री है in the hand of recipient. मतलब रिलेटिव से ऐसा कोई भी पैसा आया है जो कि आपके हाथ में एग्जम्प्ट हो जाएगा।
इसके अलावा UPI received from any other person, किसी और भी व्यक्ति से कोई पैसा आया है, आप कह रहे हो सर ये तो मेरी सेल भी नहीं है, मैंने माल नहीं बेचा उसको, मैंने सर्विस भी नहीं दी है उसको कोई, तो ये आपका जो पैसा है ये गिफ्ट मान लिया जाएगा। अगर आप उसको लोन जस्टिफाई प्रूफ नहीं कर पाते हैं तो ये आपके ऊपर होगा। अगर आप बोल देते हैं कि भाई उस व्यक्ति से तो मैंने ये लोन लिया हुआ है, अमाउंट मैंने उसको वापस देनी है, तब तो आपके वो बुक्स ऑफ अकाउंट में या कहीं पर भी आप उसको अटका लीजिए, लिख लीजिए कि ये भाई मैंने मिस्टर एक्स को, मिस्टर वाई को, मिस्टर जेड को पचास हज़ार रुपये देने हैं, तो ये तो ना तो आपकी सेल होगी, ना आपकी सर्विस होगी और ना ही आपकी जो है ये गिफ्ट माना जाएगा, तो इसके ऊपर income tax नहीं लगेगा। अगर उसको जस्टिफाई नहीं कर पाते हैं आप तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स मैंने जो पहले बताया था पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है तो वो सारी की सारी अमाउंट है आपकी income tax के अंदर जुड़ जाएगी, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में टैक्सेबल हो जाएगी। इसके बाद में काफ़ी सारे लोग हैं हमारे जो ऑनलाइन वर्क करते हैं, ई मित्र का काम करते हैं, ये जो सी एस सी वगैरह जो भी ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, रिचार्ज बिल भरते हैं, वो क्या करते हैं दोस्तों, जैसे कि कोई, कोई मजदूर व्यक्ति है या कोई बाहर रहने वाला दूसरे स्टेट में रहने वाला व्यक्ति है, वो उसके पास जाएगा और उसको बोलेगा कि सर ये मेरे पाँच हज़ार रुपये मेरे गांव में भेजने हैं मुझे, वो बोलेगा कि मुझे सौ रुपये का इसमें कमीशन चाहिए, पचास रुपये का कमीशन चाहिए। तो मनी सेंड की या मनी रिसीव्ड की उस ऑनलाइन दुकान वाले ने, तो ये इसकी इनकम नहीं है। इसकी इनकम तो क्या होगी, इसने बिल भरा, इसने रिचार्ज किया मान लो किसी व्यक्ति का एक हज़ार रुपये का, तो वो उसकी ना तो इनकम है ना उसका खर्चा है। तो मैंने जैसे आपको बताया था दस हज़ार रुपये उसके गाँव में भेज दिए, उसने अपना सौ रुपये का कमीशन ले लिया, तो ये जो सौ रुपये का कमीशन है ये इसकी इनकम होगी। इसकी इनकम का इनकम भी नहीं होगी ये दोस्तों, ये नेट प्रॉफिट नहीं माना जाएगा, ये इसकी रिसिप्ट होगी। तो इस रिसिप्ट को पूरे साल में हम जोड़ लगाएंगे। अगर ये रिसिप्ट आपकी पूरे साल के अंदर मान लो पाँच लाख रुपए लेट से हो जाती है, तो इसको, इस इनकम को, कमीशन को कमाने के लिए उस व्यक्ति ने कुछ खर्चा भी किया होगा, सैलरी, इलेक्ट्रिसिटी, रेंट, जो भी खर्चा है उसको घटाएंगे। उसके बाद में जो अमाउंट आएगी वो इनकी अमाउंट है, वो टैक्सेबल होगी, जिसको कि नेट प्रॉफिट बोलेंगे और उसके ऊपर इसको टैक्स देना पड़ेगा। तो इसको अपनी आईटीआर फाइल करनी है। क्यों करनी है? क्योंकि तो, तो ये अमाउंट सारी ट्रांजैक्शन है वो जस्टिफाई हो जाएगी। बुक्स ऑफ अकाउंट है, रिकॉर्ड करने हैं कि मैंने आज की तारीख में इतने पैसे भेजे, मेरे को इतना कमीशन बना। और मोस्ट ऑफ द केसेस में I T R three ही जाएगी, जिसमें कि आपकी balance sheet, profit and loss account आप मेंटेन करेंगे, अपने पूरे खर्चे मेंटेन करेंगे। और उसके बाद में अगर आपकी जो ये पूरे साल के अंदर ये जो कमीशन इनकम है बीस लाख से क्रॉस कर जाती है, कई स्टेट के अंदर ये दस लाख रुपए है, तब आपको जीएसटी नंबर भी लेना ज़रूरी हो जाएगा। जीएसटी नंबर के बारे में दोस्तों हम फिर से एक बार और डिस्कस करेंगे कि जीएसटी नंबर लेने के बाद में अगर आपको ज़रूरत हो तभी लेना है, अदरवाइज़ क्या है, बहुत सारी रिक्वायरमेंट, फॉर्मेलिटीज़ इसके अंदर आ जाती है। मतलब आपको हर महीने रिटर्न भरनी पड़ेगी, जो भी आप सर्विस देंगे, सेल करेंगे, उसके ऊपर आपको टैक्स भरना पड़ेगा।
बहुत सारी दुकानों पर आजकल लगभग हर दुकान पर दोस्तों आपको UPI का बार कोड मिल जाएगा। एक भी नहीं मिलेगा, चार चार मिलेंगे, पेटीएम का भी मिलेगा, गूगल पे का मिलेगा, फ़ोन पे का मिलेगा और हर बैंक वाले भी यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो क्या करना है दोस्तों, ऐसा कोई दुकानदार भाई है जो सेल कर रहा है या सर्विस दे रहे हैं और वो कंसिडर की जाएगी उनकी सेल या सर्विस, तो जो भी पैसा उनके बारकोड से स्कैन होकर खाते में आ रहा है तो उस अमाउंट को दोस्तों उनकी सेल या सर्विस माना जाएगा। तो क्या होता है, मोस्ट ऑफ द केसेस में सेविंग अकाउंट में ही ये पैसा है लिया जाता है उन दुकानदारों के द्वारा। तो आपको क्या करना है, अगर ज़्यादा ही लेन देन हो रहा है, नॉर्मली इसमें भी कोई लिमिट नहीं है वैसे तो, लेकिन आठ दस लाख रुपये अगर साल का दस लाख रुपये भी क्रॉस कर जाता है तो सेविंग का मतलब है आपकी छोटी छोटी सेविंग्स के लिए आप ऐसे बिना मतलब के ट्रांजेक्शन करंट में ही करने चाहिए आपको। तो अगर अगर आपका ज़्यादा लेन देन होते हैं तो आपको करंट अकाउंट खुलाना है। और एक बात और बताना चाहूँगा, सिर्फ करंट अकाउंट ओपन करवाने के लिए आपको GST नंबर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप एमएसएमई, फूड लाइसेंस या और कई तरह के ट्रांजेक्शन्स ये आपके रजिस्ट्रेशन होते हैं, ये लेकर के आप अपना करंट अकाउंट खुला सकते हैं। GST नंबर ना लीजिएगा दोस्तों अगर आपको सिर्फ करंट अकाउंट खुलवाना है तो। तो इसके बाद में ये आपकी बिजनेस रिसीट मानी जाएगी। इसके अंदर से मैंने आपको पहले बता दिया है, आपके परचेज खर्च खर्च घटाई जाएगी, फिर जीपी आ जाएगा, फिर उसके बाद में और खर्चे घटा करके नेट प्रॉफिट आ जाएगा, फिर उसके ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा। अब बात करते हैं GST की। अगर पूरे साल के अंदर दोस्तों आपने ये जो, जो आप UPI से पैसा ले रहे हैं, चालीस लाख रुपए अगर आपने ये ले लिया है पूरे साल के अंदर, अगर आप सर्विस देते हैं तो बीस लाख रुपए ले लिया है। अगर चालीस लाख रुपए लेंगे और एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं तो दस हज़ार नौ सौ अट्ठावन रुपये, मतलब दस हज़ार नौ सौ रुपये का मैं मोटा मोटी आइडिया ले रहा हूँ। एक दिन के अंदर अगर आप UPI से दस हज़ार रुपये तक भी लेते हैं तो आपको GST नंबर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये उन स्टेट की बात कर रहा हूँ मैं दोस्तों जहाँ पे चालीस लाख रुपए आपकी जो है टर्नओवर है वो लिमिट है। और अगर आप सर्विस देते हैं, सर्विस देते हैं जैसे हम हैं CA, एडवोकेट, डॉक्टर या कंसल्टेंट हैं, कोई इस तरह की सर्विसेज दे रहे हैं जो माल नहीं बेच रहे हैं, उनके लिए जो ये लिमिट है ये बीस लाख रुपए है। और बीस लाख को तीन सौ पैंसठ से अगर हम भाग दे देंगे दोस्तों तो ये चौपन पचपन सौ रुपये आता है। मतलब एक दिन का चौपन सौ रुपये तक आप UPI लेते हैं। इसके अलावा और कोई पैसा आता है तो उसको भी कंसीडर करना है, तब तब तक आपको GST नंबर लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको एक बार ये बीस लाख रुपए या चालीस लाख रुपए क्रॉस कर जाते हो पूरे साल के अंदर, या आपको ध्यान भी रखना है, कंसीडर भी करना है कि आपको कब क्रॉस हो रहे हो, तब आपको उसके बाद में बाद वाली अमाउंट पर, ना कि पूरी अमाउंट पर, चालीस लाख के बाद वाली अमाउंट पर आपको GST भी देना पड़ेगा, GST की रिटर्न भी भरनी पड़ेगी और income tax भी आपको भरना पड़ सकता है अगर आपकी इनकम उस लिमिट से क्रॉस हो रही है तो। जो सेल करते हैं दोस्तों, शॉपकीपर हैं, वो तो I T R four direct भर देंगे फोर्टी फोर ए डी में। जैसे तीस लाख रुपए सेल की और उसको ऑनलाइन ये अगर ट्रांजैक्शन हुआ है तो छः परसेंट उसको दिखाना जरूरी है, तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये उसको दिखाना पड़ेगा अपनी नेट प्रॉफिट। और ढाई लाख रुपये से कम है तो उस व्यक्ति को रिटर्न भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसे रिटर्न भरने को भर देगा, अगर वो तो जस्टिफाई हो जाएगा और चार जगह पे वो काम आ जाती है। आठ, मैंने बताया आठ परसेंट तो कैश ट्रांजैक्शन पर है और छः परसेंट है जो अदर देन कैश पर है, उसका नेट प्रॉफिट माना जाएगा, कोई खर्चे नहीं मिलेंगे आपको। जैसे आपकी साठ लाख रुपए सेल हो गई है, सारी ऑनलाइन UPI हुई है, तो इसका छः परसेंट हो गया दोस्तों तीन लाख साठ हज़ार रुपये। ये आपको नेट प्रॉफिट दिखाना है, ढाई लाख से ऊपर है, रिटर्न भरनी जरूरी हो जाती है और टैक्स आपको इसमें नहीं लगेगा। तो इस तरह से आपकी लिमिट अगर ये क्रॉस हो जाती है तब आपको GST नंबर भी लेना पड़ता है। अब लेट्स सपोज एक व्यक्ति के अकाउंट में एक करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन हो गया है तो उसको जस्टिफाई करना पड़ेगा कि या तो मेरी सर्विस थी, मैंने तो कमीशन कमाया है इसके अंदर, ये सारी की सारी ना तो मेरी सेल है ना मेरी सर्विस है, तब उसको दोस्तों उसका जो कमीशन अमाउंट होगा वही उसकी टर्नओवर मानी जाएगी। और सेल के मामले में आपको 40 लाख से क्रॉस नहीं करना है। अगर आप 40 लाख से क्रॉस कर जाते हो या 20 लाख से, और बाद में income tax department को, GST डिपार्टमेंट को पता लगता है, तो दोस्तों आपको सारी की सारी अमाउंट के ऊपर GST भरवा लिया जाएगा with late fees, interest penalty, तो आपको दिक्कत परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद में आपको मैं कुछ टिप्स है दोस्तों शेयर करना चाहूँगा कि जिनका कि आपको ध्यान में रखना है। अगर आप ये ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस वगैरह करते हैं, किसी को पैसा भेजते हैं, तो आपको RBI authorise money transfer gateway लेना चाहिए। मतलब आपको ऑथराइज होकर ही काम करना है। मतलब आपको ऐसा नहीं है कि आप अपने मर्जी से ही बैठ गए फ़ोन पे गूगल पे से ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो एक प्रॉपर लिमिट चैनल के एक इनकी फ्रेंचाइजी आती है काफ़ी सारी, उनके अकॉर्डिंग ही आपको वो ट्रांजेक्शन्स करने हैं, उनका लेना है। Cash payment, bill receipt payment, अगर आप ऐसे ट्रांजेक्शन्स करते हैं, किसी को पेमेंट कर देते हैं, तो अपना एक रजिस्टर बना के रखिए, एक्सेल के अंदर मेंटेन करिए, कहीं पर भी मेंटेन करिए। एक मिनट लगता है दोस्तों, उनका आधार नंबर डाला, उस व्यक्ति का मेंटेन कर लिया कि भाई मेरे तो इस व्यक्ति से पचास हज़ार रुपये आए थे और मैंने इस व्यक्ति को पचास हज़ार रुपये भेज दिए, मेरे तो को सिर्फ सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये का कमीशन इसमें बना है। और आपकी I T R जरूर भरिए दोस्तों, घबराइए मत, डरिए मत, आपको I T R भरने से कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपके सारे ट्रांजेक्शन हैं वो गवर्नमेंट को आपको बता देंगे, आप खुद ही चल करके सेल्फ असेस कर देंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। जो कमीशन इनकम है वही आपको दिखानी है, आपकी बैलेंस शीट बनाइए, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाइए और आपको रिटर्न भर देनी है। कई बार क्या होता है आपका टीडीएस भी काट लेती है, जिस कंपनी की आपने फ्रेंचाइजी वगैरह ली हुई है, तो वो टीडीएस भी आपका अपना रिफंड ले सकते हैं। और साथ में ये जो ट्रांजैक्शंस हैं उनको भी बताइए कि सर ये मेरी इनकम नहीं थी, ऐसे ऐसे करके मैंने इसको पेमेंट की थी और ये मेरी इनकम है। और आपकी जो GST की लिमिट क्रॉस हो जाती है तो GST नंबर ले लें दोस्तों, नहीं तो आपको GST डिपार्टमेंट छोड़ने वाला नहीं है, क्योंकि अभी चार पाँच साल से GST डिपार्टमेंट हरकत में नहीं आया है, एक्शन में नहीं आया है, लेकिन बहुत ही जल्दी ये सारे फैसले खोलने वाले हैं, सब कुछ ऑटोमेटेड हो गया है, GST पैन नंबर सब आपस में इंटर रिलेटेड है, आधार नंबर डालते ही दोस्तों आपकी सारी कुंडली खुल जाएगी। तो आपको अगर वो आपकी लिमिट क्रॉस हो रही है तो GST नंबर भी ज़रूर ले लें। जो भी पर्सनल से, फ्रेंड से, रिलेटिव से बिना मतलब की ट्रांजेक्शन आप करते हैं, अननेसेसरी ट्रांजैक्शंस, उनको भी आप अवॉइड करिए। क्यों कर रहे हैं दोस्तों आप बिना मतलब की ट्रांजैक्शंस है, अवॉइड करिए। हो सकता है तो किसी को थर्ड पार्टी बाहर से बाहर ही सलटाने की कोशिश कीजिए, बहुत ज़्यादा इमरजेंसी आ गई है तो उस ट्रांजैक्शन को करिए और उसका भी रिकॉर्ड मेंटेन करिए कि ये पैसा कहाँ से आया था, क्योंकि चार साल बाद भी अगर आपका केस खुल गया income tax के अंदर, तब आपको वो ट्रांजैक्शंस एक एक कर जस्टिफाई करने में दिक्कत आएगी, कहाँ से बताओगे आप ये पैसा कहाँ से आया था। वैसे तो उसके अंदर UPI आईडी वगैरह सब होती है, लेकिन अगर आप टाइम टू टाइम ही मेंटेन करेंगे तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। इनका रिकॉर्ड रखिए, नेम रखिए, किस पर्पज़ से आए थे, किस पर्पज़ से गए थे, और आईटीआर फाइल कीजिए, GST पे कीजिए अगर एप्लीकेबल हो रहा है, और उसके बाद में आप अनलिमिटेड ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। तो कहने का मतलब UPI के अंदर आपको कोई मनाही नहीं है कि आपको इतनी ही ट्रांजैक्शन करनी है। ट्रांजैक्शन आप करोड़ की करिए या दस करोड़ की करिए, लेकिन आपको उसका रिकॉर्ड मेंटेन करना है। अगर income tax बनता है तो वो पे करना है, GST के अंदर आते हो तो आपको GST भी उसका भरना ही पड़ेगा। तो इन सभी बातों का आपको ध्यान में रखना है, आपको किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो हम आपकी हेल्प करने के लिए बैठे हैं, हम आपको एडवाइस करने के लिए बैठे हैं।
तो दोस्तों आशा करता हूँ UPI और income tax से रिलेटेड जितने भी प्रोविजन थे उनको मैंने बारीकी से डीपली आपको समझाने की कोशिश की है और आपको समझ भी आ गए होंगे। फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड, UPI से रिलेटेड, income tax से रिलेटेड कोई भी आपका डाउट, क्वेरी, क्वेश्चन रह जाता है दोस्तों, तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी पर आप मेल ड्रॉप कर सकते हैं, हम आपकी भी समस्याओं का समाधान करने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और इस ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन को अपने चाहने वालों में भी शेयर कर दें। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।